हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप गूगल पे में अपना bank account remove कर रहे हैं और वो रिमूव नहीं हो रहा, आपको प्रॉब्लम आ रही है, इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, यही सब कुछ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और ये घंटे के निशान को भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि यह प्रॉब्लम ज़्यादातर किसको आती है। जिन लोगों ने अपने गूगल पे को डिलीट कर दिया था या फिर गूगल पे का क्लियर डाटा किया था, उसके बाद ये ऑप्शन आता है bank account को एक्टिवेट करने का। और अगर वो एक्टिवेट नहीं होता तो हम क्या करते हैं, हम अपना रिमूव अकाउंट करते हैं और उसके बाद फिर से ऐड कर लेते हैं। लेकिन कई लोगों का ये अकाउंट रिमूव नहीं होता, उनको प्रॉब्लम आती है। वो प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं आपको बताता हूँ कि क्या करना है। आपको अपने मोबाइल के मैसेजिंग में जाना है और अपने बैंक रजिस्टर मोबाइल नंबर से एक मैसेज सेंड करना है। ये आप अपने किसी दोस्त को भी कर सकते हैं या अपने घर पर किसी दूसरे मोबाइल पर भी ये मैसेज सेंड कर सकते हैं। और ये मैसेज सेंड करके आप चेक कीजिए कि आपका मैसेज सेंड हो रहा है कि नहीं हो रहा। आपका मैसेज सेंड नहीं होगा, इसी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। अगर आपने अपनी मैसेज वाली प्रॉब्लम को दूर करना है तो मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दो वीडियो का लिंक दे दूंगा, वो वीडियो आप देख लीजिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और एक सेटिंग मैं आपको और बताता हूँ, किसी किसी मोबाइल में ये ऑप्शन होता है। आप अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाइए। और सेटिंग में जाने के बाद ये सिम कार्ड पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे एसएमएस मैसेज यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पे आप चेक कीजिए कि आपने कौन सा सिम लगा रखा है। अगर आपका बैंक में वोडाफोन, जैसे मान लीजिए वोडाफोन का है तो वोडाफोन का लगा के रखिए। अगर आपका एयरसेल का है, एयरटेल का है या कोई भी जो भी सिम है वो ही लगा के रखिए, क्योंकि ये हमारा बैंक में मोबाइल नंबर रजिस्टर है और जब हम बैंक डिलीट करते हैं तब भी इसी नंबर से एक मैसेज आता है और ये हमारा बैंक डिलीट होता है। यहाँ पर मैं एक प्रॉब्लम आपको और भी बता देता हूँ। अगर आपके मैसेज भी जा रहे हैं और आपकी सेटिंग भी ठीक लगी हुई है लेकिन आपका bank account फिर भी रिमूव नहीं हो रहा, मेरे साथ भी एक बार ये ऐसे ही हुआ था। उस प्रॉब्लम को भी आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं ये भी मैं आपको बताता हूँ।
और ये देखिए यहाँ पे मेरे गूगल पे में तीन bank account ऐड हैं। मेरे दो तो एक्टिवेट हो गए थे, लेकिन ये तीसरे वाला ना तो एक्टिवेट हो रहा था और ना ही ये रिमूव हो रहा था। ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैंने कैसे किया था। ये मेरे स्टेट बैंक, मैंने एक बैंक अपना चूज़ किया था, स्टेट बैंक, उस पर क्लिक किया था। और यहाँ पे ये देखिए यूपीआईडी मेरी ओके एसबीआई के नाम से है। ये मैंने पेंसिल के निशान पर क्लिक कर दिया था, ये पेंसिल का निशान बना हुआ है। और यहाँ पे मैनेज यूपीआईडी में मैंने इसकी यूपीआईडी चेंज की थी। जैसे ये ओके एसबीआई के नाम से है, मैंने ओके एचडीएफसी वाली चूज़ कर ली थी और एक्टिवेट अकाउंट कर दिया था। यहाँ पे ये स्क्रीन रिकॉर्ड काम नहीं करता। ये प्रॉब्लम उनको ही आ सकती है जिनके दो bank account ऐड हैं। और ये मेरी दो दो यूपीआईडी बन गई थी, एक ओके एसबीआई के नाम से, एक ओके एचडीएफसी के नाम से। और जैसे ही मैंने ओके एसबीआई पहले वाली को डिलीट किया तो फिर मेरा देना बैंक, जो मेरा बैंक एक्टिवेट नहीं हो रहा था देना बैंक, वो भी रिमूव हो गया और उसके बाद उसको मैंने एक्टिवेट कर लिया। वैसे तो आपकी प्रॉब्लम वो मैसेज वाली सेटिंग से ही ठीक हो जाएगी। अगर आपको भी ये प्रॉब्लम आए तो आप यूपीआईडी चेंज करके भी अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।